नमस्ते सभी साथियों को, स्वागत है आप सभी का LEARNOLOGY में। जैसा कि आप सभी ने इतिहास के पिछले वीडियो में देखा, हमने सल्तनत काल के परिचय को बताया और पढ़ाया। उसमें आपको बताया कि किस क्रम में किस किस वंश को पढ़ना है। उसी क्रम में सबसे पहले बारी आती है गुलाम वंश, दास वंश या मामलुक वंश की, जिसका कालखंड 1206 से लेकर 1290 ईस्वी तक चला। तो उसी उसी को आज हम पढ़ेंगे, जो कि हमारा पहला गुलाम वंश, जिसके संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। वही कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि मोहम्मद गोरी का दास था या गुलाम था, उसने गुलाम वंश की स्थापना 1206 में की। तो शुरू करते हैं। ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक गोरी का विश्वासी दास था। उसको बचपन से ही दास के रूप में मोहम्मद गोरी ने खरीदा था। वह एक तुर्क जनजाति का था। कुतुबुद्दीन ऐबक तुर्क जनजाति का था और उसे अफगान के शासक मोहम्मद गोरी ने बचपन में ही खरीदा था, एक काजी से खरीदा था। उसे बचपन में एक काजी ने दास के रूप में खरीदा था और उस काजी से मोहम्मद गोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को खरीदा था। ऐबक दास वंश का संस्थापक बना, जिसने 1206 ईस्वी में 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना की और अपनी राजधानी लाहौर बनाई। उसने सुल्तान की उपाधि लिए बिना ही राज किया, क्योंकि उस समय रीत चलता था जो भी कहीं का भी सुल्तान बनेगा वो खलीफा से, जो खलीफा होते हैं मुसलम मुस्लिम धर्म में, उनसे सुल्तान की उपाधि लेगा और राज्य करेगा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? ऐसा हो सकता है कि उसके पास समय कम था, क्योंकि 1206 में वो शासक बना और 1210 में उसकी मृत्यु हो जाती है। तो देखिए कैसे मृत्यु होती है। अपने दान प्रवृत्ति के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता है, मतलब लाखों का दान करने वाला। ऐबक ने क्या क्या बनवाया? तो ऐबक ने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में बनवाया, जो कि मेहरौली में स्थित है। और इसी के अंदर, कुव्वत उल इस्लाम के अंदर ही चौथी शताब्दी में लौह स्तंभ बना हुआ है। ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया, और ढाई दिन का झोपड़ा जो कि पहले स्कूल था एक, जिसको चौहान वंश के विग्रह राज राजा ने बनवाया था, उसी को तोड़कर कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसे ढाई दिन के झोपड़ा को मस्जिद बनवाया। ढाई दिन का झोपड़ा अक्सर परीक्षाओं में पूछा पूछा जाता है कि ढाई दिन का झोपड़ा क्या है, तो आपको पता हो जाना चाहिए कि ढाई दिन का झोपड़ा एक मस्जिद है जो कि अजमेर में स्थित है।
कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की शुरुआत कराई थी। उसका पहला फ्लोर और दूसरा फ्लोर कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया और तीसरा, चौथा और पांचवा इल्तुतमिश ने बनवाया था, जो कि कुतुब मीनार का पूरा काम इल्तुतमिश ने ही ख़त्म कराया था। लेकिन कुछ समय बाद पांचवा फ्लोर उसका आंधी से टूट जाता है, जिसको पूर्ण रूप से रिपेयरिंग जिसे कहते हैं, वो फिरोज शाह तुगलक ने कराया था। कुतुब मीनार के बारे में यह फैक्ट आपको पता होने चाहिए। 1210 ईस्वी में चौगान चौगान एक घोड़ा में बैठ के आधुनिक पोलो जैसा गेम था उस ज़माने में, उससे गिरकर कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है और उसे आगरा में दफनाया गया। और उसके बेटा जो था आराम शाह, वो आराम से आता है और आराम से चला जाता है। वो बिल्कुल भी योग्य शासक नहीं था। ऐबक का पुत्र जो कि 1210 ईस्वी में शासक बना, परंतु इल्तुतमिश ने उसकी हत्या कर कर खुद राजा बन जाता है। वही इल्तुतमिश जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम या दास था। बात करते हैं इल्तुतमिश की, तो इल्तुतमिश 1210 में आराम शाह की हत्या कर कर राजा बनता है और 1236 तक दिल्ली से शासन करता है। इल्तुतमिश के बारे में बताया जाता है, जब आराम शाह शासक बना तो जो वहाँ के अमीर लोग थे लाहौर इलाके के, उन्होंने वो आराम शाह को पसंद नहीं करते थे और इल्तुतमिश से आग्रह किया कि आप राजा बनिए, कैसे भी आराम शाह को हराइए या इसे मार डालिए। तो इल्तुतमिश दिल्ली के इलाके से राज करने लगा और जैसे जैसे उसकी सैन्य ताकत बढ़ी, उसने आराम शाह की हत्या कर कर खुद को खलीफा खलीफा से सुल्तान पद की उपाधि ली और अपने आप को सुल्तान घोषित कर दिया। इल्तुतमिश ऐबक का गुलाम एवं दामाद भी था। उसने अपनी राजधानी दिल्ली बनाई, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक और आराम शाह के समय में राजधानी लाहौर थी, उसे इल्तुतमिश ने दिल्ली बनाई। अब यहीं से हमेशा दिल्ली ही राजधानी अक्सर शासकों के कालखंड में रहेगा। गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को ही कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि 1210 से 1236 लंबे कालखंड तक इल्तुतमिश इल्तुतमिश ने राज किया और कुछ प्रमुख काम किए, जिससे इल्तुतमिश को मुख्य या मुख्य संस्थापक, वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। जैसे उसने इक्ता प्रथा चलाई। इक्ता प्रथा का मतलब होता है कि उसने अपने सेनापतियों को काम करने के बदले में उसने ज़मीनें दी और ज़मीनों से उनसे लगान ले लेने लग गया। उसके बाद उसने सबसे बड़ा काम किया तुर्काने चहलगामी, जिसमें 40 तुर्क सरदारों का एक कमेटी बनाया, ग्रुप बनाया, जो उसे सलाह दिया करते थे।
शुद्ध अरबी सिक्का चलाया, जो कि चांदी का टका और तांबे का जीतल। तो परीक्षाओं में पूछा जाता है कि जो टंका इल्तुतमिश ने चलाया था वो किस धातु का था, तो चांदी के धातु का था। और जीतल किस धातु का था, तो तांबा का था। कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया, जैसे मैंने पिछले अभी कुछ देर पहले बताया कि कुतुब मीनार का न्यू जो था पहला दूसरा फ्लोर वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, उसका पूरा कार्य पांचों फ्लोर इल्तुतमिश ने बनाया। मंगोल शासक चंगेज खां भारत के उत्तर पश्चिम सीमा पर आक्रमण इल्तुतमिश के समय हुए और भारत में तो घुस नहीं पाया, लेकिन उस इलाके में मंगोल शासक चंगेज खां ने काफ़ी नुकसान किया। इल्तुतमिश के बाद उसका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज गद्दी पर बैठा। इल्तुतमिश ने तो चाहता था कि रजिया सुल्तान गद्दी पर बैठे, लेकिन वहाँ के जो अमीर, जो बड़े बड़े लोग थे, वो चाहते थे कि महिला शासक ना बने, तो उन्होंने उस इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद रुकनुद्दीन फिरोज को गद्दी पर बिठा दिया। रुकनुद्दीन इतना योग्य शासक नहीं था और रजिया सुल्तान उसे हटाकर खुद शासिका बन जाती है। और रजिया सुल्तान के बारे में हमेशा हमेशा से परीक्षाओं में एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है कि भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन थी, तो रजिया सुल्तान थी। रजिया सुल्तान के बारे में ये सबसे प्रमुख मुख्य क्वेश्चन है। और दूसरा, रजिया सुल्तान को वहाँ के अमीर लोग बिल्कुल ही पसंद नहीं करते थे। वो नहीं चाहते थे कि महिला के सामने उनका सिर झुके, इसलिए उन्होंने प्लान किया और अनुग्रह किया भटिंडा के राजा अल्तुनिया से कि रजिया सुल्तान पर आक्रमण करें और उसे हरा कर दिल्ली का शासक बने। अल्तुनिया वैसा ही करता है और रजिया सुल्तान को हराकर बंदी बना लेता है। लेकिन परंतु बहराम शाह जो रजिया का भाई था वो भी राजा बनना चाहता था ले और रजिया को बंदी बना लिया था। तो अतुलनिया को हटाने के लिए बहराम शाह ने रजिया सुल्तान और अल्तुनिया का दोनों की हत्या कर देता है और खुद बहराम शाह शासक बन जाता है। रजिया ने अपनी कूटनीति का परिचय देते हुए बंदी बनने के बाद अल्तुनिया से विवाह भी कर लेती है और सोचती है कि दिल्ली पर आक्रमण कर कर दिल्ली को हथिया लिया जाए, लेकिन उसका भाई बहराम शाह बारह सौ चालीस ईस्वी में रजिया एवं अल्तुनिया दोनों की हत्या करवा देता है।
उसके बाद बहराम शाह राजा बनता है। बारह सौ चालीस से बारह सौ बयालीस तक इसका कालखंड रहा। उसके बाद अलाउद्दीन मसूद शाह बारह सौ बयालीस से बारह सौ छियालीस, उसके बाद नसरुद्दीन महमूद बारह सौ छियालीस से बारह सौ छाछठ। लेकिन इनसे परीक्षाओं में न के बराबर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इनका बस आप कालखंड याद रखिए और बहराम शाह के बारे में याद रखिए। बहराम शाह रजिया सुल्तान और भटिंडा के राजा अल्तुनिया की हत्या करवा दी थी बारह सौ चालीस ईस्वी में। उसके बाद खुद शासक बनता है। इसके बाद बलबन आता है। बलबन जो कि इल्तुतमिश का गुलाम था और उसी तुर्के चहलगामी का सदस्य था, जिसे चालीस तुर्क सरदारों का समूह कहा जाता था। बलबन का पूरा नाम गियासुद्दीन बलबन था। बारह सौ उनचास ईस्वी में बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह सुल्तान नसरुद्दीन से करा दिया। सुल्तान नसरुद्दीन से जब उसने अपनी पुत्री का विवाह करा दिया तो उससे राजा शासक से नसरुद्दीन से नज़दीकियाँ बढ़ गई और नसरुद्दीन ने उसे प्रमुख सेनापति बना दिया और नसरुद्दीन ने उसे उलूग खां की उपाधि दी और बलबन ने उलूग खां की उपाधि दी। और जब नसरुद्दीन की मृत्यु हो जाती है बारह सौ छाछठ ईस्वी में, तो बलबन खुद को सुल्तान बना लेता है और दिल्ली से शासन करने लगता है। बलबन ने लौह और रक्त की नीति चलाई। लौह और रक्त का मतलब है खून के बदले खून, तलवार के दम पर राज्य को जीता जाता है और सत्ता चलाया जाता है, ऐसा बलबन का मानना था। उसने देवत्व के सिद्धांत को माना और स्वयं को जिल्ले अल्लाह ईश्वर का प्रतिबिंब कहा। मतलब बलबन ने कहा लोगों से कि मुझे अल्लाह ने भेजा है, मैं अल्लाह का प्रतिबिंब हूँ और अल्लाह ही चाहता है कि मैं राजा बनूँ, शासक बनूँ। उसने निरंकुशता का सिद्धांत दिया। उसका कहना था कि प्रजा बिना निरंकुशता के कंट्रोल में नहीं आती है, इसलिए निरंकुशता जरूरी है। उसने अपने बेटे को भी यही सीख दी। उसने तुर्कान चहलगामी को समाप्त कर दिया, जो कि वह खुद तुर्कान चहलगामी का सदस्य था, फिर भी उसने तुर्कान चहलगामी को समाप्त कर दिया, क्योंकि जो सरदार लोग थे ये लोगों को भड़काते थे वे राजा के खिलाफ, ऐसा पीछे हो चुका था, इसलिए बलबन ने इसे ख़त्म कर दिया। चलते हैं आगे। उसने एक नए सैन्य विभाग दीवान अर्ज की स्थापना की। ये बलबन के बारे में सैन्य में जो उसने अपनी क्षमता बढ़ाई दीवान अर्ज का गठन करके, ये अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है। उसने सिजदा और पैबोस प्रथा चलाई।
सिजदा प्रबोस का सिजदा का मतलब है दरबार में जो कोई भी आएगा सारे दरबारी शासक के सामने, राजा के सामने, बलबन के सामने अपना सर झुकाकर आदाब करेंगे। जो कि मुस्लिम धर्म में ऐसा नहीं था कि उनका कहना था कि केवल वो अल्लाह के सामने सर झुकाएंगे, लेकिन बलबन ने इसके खिलाफ उसने खुद को अल्लाह का प्रतिबिंब बताया था, तो उसने सिजदा की शुरुआत की। और पैबोस मतलब चरण को चूम कर प्रणाम करना, पैबोस, उसने सिजदा और पैबोस की प्रथा चलाई और फारसी त्यौहार नौरोज का आरंभ किया। नौरोज का आरंभ किया जो कि एक ईरानी त्यौहार था। बलबन ने मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली को बचाया। बलबन के काल में कई मंगोलों के आक्रमण हुए और उसने सबको नाकाम कर दिया। अमीर खुसरो और आमिर हसन बलबन के ही दरबारी थे। वही अमीर खुसरो जिसने तबला की खोज की और जिन्हें भारत का तोता कहा जाता है। बलबन के बाद उसका पुत्र कैकुबाद शासक बना, जो कि बारह सौ सत्तासी से बारह सौ नब्बे तक शासन किया और उसकी पालिश मतलब कि क्या बोलते हैं उसे, लकवा मारने से मृत्यु हो गई। उसके बाद क्यूमर्स जो था उसे जल्दबाजी में, क्यूमर्स की केवल उम्र तीन साल की थी और उसे राजा बनाया गया। कैकुबाद जो था उसने बुलंदशहर में जलालुद्दीन खिलजी को सेनापति बनाया था और जलालुद्दीन को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी कि तीन साल के क्यूमर्स को शासक या राजा बनाया गया। उसने क्यूमर्स की हत्या कर दी और बारह सौ नब्बे में गुलाम वंश पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है और वहाँ से शुरू होता है खिलजी वंश। तो अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे खिलजी वंश को विस्तृत रूप से। अब हम गुलाम वंश, दास वंश या मामलुक वंश का वीडियो ख़त्म होता है। आप एक बार वीडियो देखिए, एक बार और देखिए, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर याद हो जाएगा और परीक्षा में गुलाम वंश, दास वंश से आने वाले सभी ऑब्जेक्टिव को आप हल कर पाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए जैसे कि उनका भी भला हो सके। धन्यवाद। जय हिंद।